govardhan.
जी,
govardhan का अपन ने बात करी, अ, धन्वंतरी तेरस जो होती है, धनतेरस जिसे कहा जाता है, हमने बात करी नरक चतुर्दशी की, अमावस्या पे हम आए सारी चीज, लेकिन govardhan श्री कृष्ण जी का इसके अंदर, अ, कैसे, मतलब कहाँ आगमन हुआ कि govardhan की पूजा की जाती है और वो इसके पीछे का क्या इतिहास है?
govardhan भगवान का स्वरूप है और govardhan की बहुत महिमा है।
जी।
वृंदावन के पास में govardhan स्थित है और govardhan की महिमा इसलिए अधिक हो गई है क्योंकि वासुदेव भगवान श्री कृष्ण ने इतने पर्वत उनके अवतार काल में थे, भगवान ने govardhan को ही अपनी कनिष्ठिका पर धारण करने का सौभाग्य प्रदान किया उस पर्वत को, और भगवान ने उनको देवत्व प्रदान किया।
हम्म।
अब ये तो हुई आध्यात्मिक और शास्त्रीय चर्चा। श्रीमद् भागवत में इसका वर्णन है। तो श्रीमद् भागवत में सुनते हैं, कहते हैं, वे जानते हैं किस प्रकार से govardhan की महिमा है। और govardhan शब्द का तात्पर्य यह है, गो, गो मतलब गो माता।
गौ माता।
देखिए, भारतीय संस्कृति का मूल गो माता है। जब तक गोरक्षा नहीं होगी, जब तक गोमाता असुरक्षित है, तब तक आप ये बात करें कि नहीं हम लोग बहुत सुरक्षित हैं और हम लोग बहुत ना, गोमाता की सुरक्षा होनी चाहिए। और गोमाता की सुरक्षा केवल हिंदुओं का ही दायित्व नहीं है। मेरे कई मित्र हैं, वो बताते रहते हैं जो मुस्लिम हैं, कि वहां पर भी इसका इतना महत्व है कि गोमाता का किस प्रकार से, अभी डीडवाना से विधायक हैं यूनुस खान साहब, वो एक दिन मुझे बता रहे थे कि झुंझुनू के नवाब ने राजस्थान में ही नहीं देश में सबसे बड़ा गोचरा छोड़ा।
जी।
और ये बताया उन्होंने अपने, जब वो नवाब थे, कि भैया यदि किसी ने गोकशी की, गो हत्या की, तो उसको मृत्युदंड दिया जाएगा।
हम्म।
तो गाय केवल हिंदुओं की माता नहीं है, गाय का दूध पीकर के केवल हिंदू ही बलवान नहीं हुए, चाहे मुस्लिम हो कोई भी हो, सबके लिए गोमाता वंदनीय है।
सही बात।
तो मैं यूनुस खान जी ने जब मुझे बताया, जो अभी डीडवाना से विधायक है, तो उन्होंने कई बातें बताई कि गो संरक्षण, गो सेवा हमेशा से कायम खानी लोग करते आ रहे हैं, कैसे गाय माता की सेवा करते आ रहे हैं।
जी।
तो गाय माता के संवर्धन, देखिए भगवान पहली बार जब घर से बाहर निकले तो क्या करने निकले?
हम्म।
गोपा गोचारण करने निकले।
गोचारण गाय चराने
भगवान गाय को चराने के लिए निकले, इसीलिए भगवान का नाम गोपाल है, भगवान गोविंद है।
गोपाल है, बिल्कुल।
हालांकि गोविंद के कुछ दार्शनिक अर्थ भी शंकराचार्य जी महाराज ने विष्णु सहस्त्रनाम भाष्य में किए हैं, भगवान रामानुजाचार्य जी ने किए हैं, लेकिन भगवान गोपाल है।
हम्म। गोपाल,
गाम पालयति स गोपाल है। भगवान गायों का पालन करते हैं। पालन का मतलब घर में रस्सी से बांधना नहीं, पालन शब्द का अर्थ होता है रक्षण करते हैं भगवान गायों का। इसलिए जयपुर में आप जाइए गोविंद देव जी महाराज के मंदिर में, भगवान श्री राधा गोविंद देव जी महाराज के पीछे गोमाता विराजमान है, प्रतिदिन उनकी आरती हो रही है, लाखों लोग उनके दर्शन कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो govardhan के माध्यम से भगवान ने दो चीजों के, दो चीजों का संदेश दिया। एक तो इंद्र के अहंकार को तोड़ने का काम।
हम्म।
भगवान तानाशाही के शत्रु हैं, जो भी तानाशाह हो जाए वो केवल तानाशाह ऐसा नहीं है कि कोई म-, कोई नेता ही तानाशाह हो या कोई अफसर ही तानाशाह हो, ना ना, लोग जातिगत तानाशाह हो जाते हैं, लोग परिवार में डिक्टेटरशिप चलाने लगते हैं, लोग अपने जिस व्यापार को करते हैं, मान लीजिए मैं प्रोफेसर हूं, मैं ही तानाशाह हो गया, कोई विद्यार्थी है विद्यार्थी तानाशाह हो गया, कोई व्यापारी है व्यापारी तानाशाह हो गया, कोई पत्रकार है पत्रकार तानाशाह हो गया।
जी।
ना ना ना, इस तानाशाही को भंग करने के लिए ही भगवान इंद्र को जब लगा कि मेरे से बड़ा कौन हो सकता है, भगवान ने उनके अहंकार को चूर्ण चूर्ण कर दिया। इसलिए भगवान ने एक काम तो ये किया। दूसरा, भारत की अर्थव्यवस्था के सबसे बड़े, बड़े आधार दो ही हैं, या तो कृषि है या पशुपालन है। और पशुओं के संरक्षण के लिए, पशुओं के वर्धन के लिए भगवान ने जिस उत्सव को प्रकट किया वह govardhan है।
गोल्ड।
और इस govardhan पर हम करते क्या है, गौ माता के सुंदर सुगंधित गोबर से, देखिए एक चीज बड़ी जोरदार, इन उत्सवों में धन की बहुत बड़ी आवश्यकता नहीं।
हम्म।
अब बताइए govardhan में क्या धन चाहिए?
बिल्कुल नहीं।
गोबर आपने लिया, govardhan भगवान को बनाया, उनको पूजा किया, प्रणाम किया, जो आपके घर में है, जो आपने बनाया है, भगवान के क्या भोग लगाना चाहिए, किसी के पास इतनी सामग्री नहीं है, कोई आपने भोग लगाया, आरती कर दी, परिक्रमा कर ली, भगवान govardhan को प्रणाम कर लिया।
गाय का गोबर।
इसी को कहते हैं हमारे यहाँ धर्म। हमारे यहाँ धन का कोई वो नहीं है कि इतना धन होना चाहिए, इतना करना चाहिए, ना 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 ना।
हम्म।
और दूसरा क्या, govardhan के दिन किसको जोड़ दिया? अन्नकूट को। पशुपालन को बढ़ा दिया govardhan से। जो नई फसल बाजरे की आ गई, जो नई चीजें आ गई, उनका भोग लगा करके भगवान के भोग लगा दिया, गांव में, नगर में, ढाणी में, कस्बे में उसका वितरण कर दिया।
हम्म।
यही अन्न और कृषि और पशुपालन दोनों को, इसीलिए हमारे गुरुजी कहा करते थे दिल्ली में, बड़ी अच्छी बात कहते हैं वो, कि भारत की संस्कृति दो चीजों से मिलकर के बनी है।
अन्नकूट।
मैं पूछता था गुरुजी किससे? कल्चर और एग्रीकल्चर, ये दोनों जब मिल जाते हैं, कल्चर और एग्रीकल्चर, तो भारत का निर्माण होता है।
बहुत कल्चर और एग्रीकल्चर।
हमारे यहाँ कल्चर से दूर एग्रीकल्चर नहीं है, एग्रीकल्चर से दूर कल्चर नहीं है, ये दोनों मिलकर के काम करते हैं। इसी का सबसे बड़ा पर्व कृषि और ऋषि के मेल का सबसे बड़ा यदि कई पर्व है तो govardhan है।
तो ये थे हमारे साथ शास्त्री कोसलेंद्रदास जी, जिन्होंने बताया कि, अ, सनातन के बारे में हमें जानकारी दी, हमें हमारे त्योहारों के बारे में बताया। दीपावली जो एक, एक दिन का नहीं ज-, बल्कि पांच दिनों का एक, अ, त्योहार है, एक उपलक्ष्य है, जिसके बारे में उन्होंने गहराई से हमें जानकारी दी। इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, नमस्कार।
आप देखते रहिए Nagari Media। मैं हूं अभिजीत शर्मा।